हेलो दोस्तों, आज के एपिसोड में हम पौदों को लगने वाले कीडे जैसे मिली बक्स और एफिट्स को जड़ से खतम करने के लिए 10 ट्रीटमेंट आप्शन्स को देखेंगे और अन्त में इन कीडों को मारने के लिए एक स्पेशल फॉर्मुला भी देखेंगे चलिए शुरू करते हैं ये मिली बक्स जो है वो भी कोरोना वाइरस के जैसे हैं जो एक पौदे से दूसरे पौदे को जल्दी से फैलते हैं अगर आपके पौदे में मिली बक्स के साथ चीटियां भी हैं तो इसको भगाना मुश्किल है क्यूंकि ये चीटियां जो है वो मिली बक्स के साथ एक खास रिलेशन्शिप रखते हैं लेकिन इस वीडियो में हम कीडों को खतम करने के लिए कई तरीखों को दिखाएंगे जो पौदा इंफेक्टेड यानि संक्रमित हो गया हो तो उस पौदे को दूसरे पौदे से दूर रखे नेक्स्ट है प्रूनिंग मिली बक्स अक्सर पौदों के टिप्स पे पाए जाते हैं तो इसलिए आप उन ब्रैंचेस को निकाल दे और ध्यान से इनको जला दे नेक्स्ट बक ब्लास्टर मेतेड यानि पानि को स्प्रे करना आप गARम पानि को ज्यादा प्रेजर से पौदे पर स्प्रे कर दे इससे मिली बग्स पौदे से दूर हो जाएंगे अगर infection कम हो और चीठिया ना हो तब इस method को यूज़ करें वरना ए चीठिया इन कीडों को दुबारा पौधों पर पहुचा देंगी Next, soap water और एक simple method से आप कीडों को खतम कर सकते हैं वो है soap water आप एक टी स्पून dish wash liquid soap को ले ले या कुछ drops shampoo को एक लिटर पानी में mix कर ले और पौदों पर spray करें Next है neem oil बहुत से लोग इस organic pesticide को यूज़ करते हैं वो है कि एक टी स्पून neem oil एक लिटर पानी में मिलाए और दस ट्रॉप liquid dish wash soap को डाले और अच्छा सा mix करें और इस solution को सारे पौदे पर spray करें इसको हफ़ते में एक बार डालते रहिए इससे box को खतम कर सकते हैं पहले एक पत्ते पर spray करें एक से दो गंठे वेट करें अगर पत्ता या ब्राइंट डैमेज हो गया है तो इस solution में पानी मिला ले नेक्स्ट है आलकोहल आलकोहल में specially ethanol और methanol होता है जो पौदे को नुखसान पहुचा सकता है आप rubbing alcohol को इस्तिमाल करें यानि 70% isopropyl alcohol का इस्तिमाल करें अगर थोड़ा infection हो तो आप cotton swap में आलकोहल सोख करके इस पर पोच दें अगर ज्यादा infection हो तो equal quantity यानि वन इस्टु वन रिश्यो में आलकोहल और पानी को मिला कर स्प्रे कर दे ये हफते में एक बार करें अब देखते हैं कॉक्टेल मेतेड इस मेतेड में आप आदा लीटर पानी को स्प्रे कैन में ले ले आदे से एक टीस्पून नीम के तेल को आड करें और एक कप यानि 250 ml रबिंग अलकोहल को डालें अगर आपके पास रबिंग अलकोहल ना हो तो आप hand sanitizer या after shave lotion का इस्तमाल कर सकते हैं लास्ट में 10 ड्रॉप liquid soap के आड करें अब ये बन गया है एक powerful mixture जिससे कीडों आख कीडे आसानी से मर जाएंगे मगर आप यूस करने से पहले patch test जरूर कीजिए नेक्स्ट है diatomaceous earth ये d e powder को flowering या fruiting plant के फूलों के उपर मट डालिए क्यूंकि ये pollinators को नुक्सान पहुंचाएगा इस powder को छिडखने से millibugs और ants दोनों से चुटकारा पा सकते हैं नेक्स्ट है insecticides कई सारे chemical insecticides हैं जिससे bugs मर जाते हैं लेकिन कई gardeners इसको recommend नहीं करते आप हम बताएंगे सबसे special formula वो है hydrogen peroxide ये एक अच्छा chemical है जो जड़ों या मिटी में पाए जाने वाले millibugs को भी मार सकता है आप 2 cup यानि 3% hydrogen peroxide या 1 cup 6% peroxide को एक लिटर पानी में मिला कर हफ़ते में एक बार डाले ये बहुत ही उप्योगी है तो दोस्तों इस वीडियो से आप millibugs और एफिट्स से चुटकारा पा सकते हैं तो आगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए हैपी गार्निंग